हेलो गाइज मैं बिग बॉस 16 से जुड़ी होई लेटस खबर लिखकर आपकी सामने पेश हुए हूँ बिग बॉस के गर्मी लाइफ फिर्में दिखाया जा रहा है कि प्रियांका चौधरी के लिए जो MC स्टेंड की फीलिंग है उनको लेकर शिफ ठाकरी बहुत ज़़ा कंफ्यूजन में नसर आ रही है क्योंकि वैसे तो MC स्टेंड की प्रियांका चौधरी की सा लडाई चा रही है वो प्रियांका चौधरी के उपर बहुत इलजाम लगा रही है लेकर फिर भी बहुत चोरी चोरी ऐसी हरकते कर रही है जिसे देकर शिफ ठाकरी काफी ज़़ा भी समझ हो रही है वो समझ नहीं पा रही है अपने दोस्त को बात ही होती है कि जो MC स्टैन है वो पहले तो प्रियांका चौधरी के बल देख नहीं हो रही होते हैं वो पीशे बैठे होते हैं उनके जो प्रियांका चौधरी है वो काफी ज़़़ा पीशे बैठे होती है जिसके कारण MC स्टैन को वो नहीं दिखती लेकिन बाद में MC Strand एक दम से प्रियांका चौधरी के सामने होकर बैठ जाती है और प्रियांका की तरफ देखने लग जाती है और जब उन्हें पता लगता है कि शिव ठाकरी उन्हें की जी हरकत को नोट कर रहे है तभी MC Strand कहते है कि क्या यार मैंने किसका चहरा देख लिया यहां बसे तो लड़की सामने ही दिख रही है मैंने उस लड़की को नहीं देखना था तभी MC Strand को शिव ठाकरी कहते है कि अच्छा अगर तुने नहीं देखना तो तु यहां आकर बैठ जा उसकी और देखेगा नहीं वो दिखेगी नहीं यहां से तभी जो MC Strand है वो कहते है कि नहीं कोई बाने और वहां पर ही बैठे रहते हैं और प्र्यांका को देखते रहते हैं जिसे जो शिव ठाकर है वो देखकर काफी ज़्यादा बेस समझ हो रहे हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं MC Strand को कि एक तरफ तो MC Strand नफरत दिखा रहे हैं लेकिन दूसरी और उन्हीं चोरी चोरी देख रहे हैं लेकिन आपको क्या लगता है आपके MC Strand की फिलिंग को समझ रहे हैं तो प्लीज हम से शियर जरूर की सिए और उनसे जुड़े ही हर अपडेट के लिए चांग को सिस्क्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज जल्दी से जल्दी कर दिख जिए दन्याबाद